Hey guys, welcome back to channel, this is the YouTube video. SRH और पंजाब दोनों टीमों ने अपनी टीमों में बड़े ही फेरबदल किए थे। इवन सनराइजर्स हैदराबाद ने तो एक नई और फ्रेश टीम ही बना डाली थी। एक ने तो अपनी नई टीम के साथ एक नई और फ्रेश शुरुआत कर ली है, लेकिन एसआरएच के लिए बुरा दौर खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। जी हाँ, IPL 2023 का चौदहवां मुकाबला पंजाब के किंग्स और हैदराबाद के सनराइजर्स के बीच में खेला जाने वाला दिन का ये दूसरा मुकाबला है। पहले मुकाबले की वीडियो ऑलरेडी चैनल पर आ चुकी है, तो आप बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ, क्योंकि हम करने वाले हैं इस मुकाबले की बात। आगे बढ़ने से पहले आपसे दो रिक्वेस्ट है। पहला ये कि अभी आप इस वीडियो को लाइक कर दो। सुबह के पाँच बजे मैं सोया नहीं हूँ, आपके लिए वीडियो शूट कर रहा हूँ, तो इसके लिए लाइक तो बनता ही है। साथ ही साथ हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर लो भैया, क्योंकि असली प्रेडिक्शन जो है वो हमारे Telegram चैनल पर ही आता है। Telegram चैनल पर टॉस, मैच, सेशन, दुनिया भर के जो असली प्रेडिक्शन होते हैं वो वहीं पर कवर किए जाते हैं, फाइनल टीम वहीं पर आती है। तो Telegram को कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से ही ज्वाइन करना है, फेक से बच के रहना है। शुरुआत करते हैं पिच रिपोर्ट से। तो राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में मुकाबला खेला जाने वाला है, यानी कि सनराइजर्स हैदराबाद के घर में ये मुकाबला खेला जाने वाला है। पैंसठ मुकाबले यहाँ पे हुए हैं, जिसमें से उनतीस मैच डिफेंड हुए हैं, पैंतीस मैच चेस हुए हैं, एक सौ साठ से एक सौ सत्तर के आसपास का एवरेज स्कोर है। वैसे तो यहाँ पे बॉलर्स का बोलबाला रहता है, लेकिन आखिरी मुकाबले में हमने देखा कि किस तरीके से यहाँ बल्लेबाजों का बोलबाला रहा था और दो सौ तीन का टोटल बना था। हालांकि दूसरी पारी में एक बार फिर से पिच जो है गेंदबाजों को फेवर करने लगी थी। तो एक डिफरेंट टाइप ऑफ पिच इस आईपीएल में यहाँ पे हमें देखने को मिल रही है राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में। एक बार फिर से यहाँ पे पहली पारी में रनों का अंबार देखने को मिल सकता है, लेकिन जैसे जैसे मैच आगे बढ़ता जाएगा विकेट स्लो होती जाएगी और गेंदबाजों को मदद मिलने लगेगी। डिफेंड करने वाली टीम के जीतने के चांसेस इस मैच में ज़्यादा रहेंगे। पेस और स्पिनर्स दोनों को ही यहाँ की विकेट मदद करती है। एक सौ अस्सी के आसपास का टोटल हमें देखने को मिल सकता है। बात की जाए अगर हेड टू हेड बैटल्स की, तो इन दोनों टीमों के बीच कुल बीस हेड टू हेड मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से सात पंजाब किंग्स की टीम जीती है, तेरह सनराइजर्स हैदराबाद की टीम जीती है। यानी कि हेड टू हेड बैटल्स में एसआरएच की टीम काफ़ी आगे नजर आ रही है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा Betway Scores के बारे में, जहां पर आप हर एक मैच का लाइव स्कोर देख सकते हैं, स्केड्यूल देख सकते हैं, क्रिकेट की हर एक न्यूज़ पर नजर रख सकते हैं, वो भी लाइटनिंग फास्ट स्पीड से। आपको करना कुछ नहीं है, डिस्क्रिप्शन में कमेंट बॉक्स में जाना है और वहां पर Betway Scores का लिंक दिया गया है, आपको डाउनलोड करना है। जल्दी से डाउनलोड कीजिए Betway स्कोर। आइए टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सनराइजर्स हैदराबाद की। इनके नेगेटिव पॉइंट से शुरुआत करते हैं तो दो मैच खेले हैं, दोनों ही हार चुके हैं। पहला मैच अपने घर में ही बयासी रन से आरआर के खिलाफ हारे। दूसरे मुकाबले में एलएसजी के घर गए और वहां पे एक सौ इक्कीस रन ही बीस ओवर में ये बना पाए और पांच विकेट से मुकाबला हार गए। बैटिंग दोनों ही मैचों में इनकी बुरी तरीके से कोलैप्स हो गई है। पहले मैच में तो कहा जा रहा था कि भैया इनके कप्तान साहब अभी नहीं है, अभी नहीं आया है। दूसरे मैच में तो कप्तान साहब ही आ गए, कुछ एक्सपेरिमेंट्स भी उन्होंने किए, लेकिन फिर भी कुछ बात नहीं बनी। सिर्फ त्रिपाठी ने पैंतीस बनाए, अनमोल प्रीत ने इकतीस बनाए और इन दोनों के अलावा कोई भी दहाई का आंकड़ा भी जल्दी क्रॉस नहीं कर पा रहा था। खुद कप्तान मकरम जीरो पे आउट हो गए, अग्रवाल, हैरी ब्रुक सब के सब बुरी तरीके से फ्लॉप हो गए। हेनरिक क्लासेन को अब टीम में लाने की जरूरत है। आखिरी मुकाबले में इन्होंने हेनरिक क्लासेन को नहीं खिलाया था, बट इस मैच में हेनरिक क्लासेन प्लेइंग इलेवन में दिखाई दे सकते हैं या फिर इंपैक्ट प्लेयर के रूप में यूज होते हुए दिखाई दे सकते हैं। नाम बड़े और दर्शन छोटे वाला काम ये टीम कर रही है। प्लस पॉइंट की बात की जाए तो शुरू से ही इनका प्लस पॉइंट, इनकी जो स्ट्रेंथ रही है वो है इनकी गेंदबाजी रही है। पिछले मैच में लखनऊ के खिलाफ इनके गेंदबाज फॉर्म में आते हुए दिखे थे, 121 का टोटल डिफेंड कर रहे थे और पांच बल्लेबाजों को आउट कर दिया था। लखनऊ सुपर जायंट्स के मेन मेन बल्लेबाजों को आउट कर दिया था। फैजल फारूकी, भुवनेश्वर कुमार, टी नटराज, साथ ही साथ उमरान मलिक की रफ्तार भी इस टीम के पास है। आदिल रशीद भी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। लखनऊ के खिलाफ दो गेंदों पे दो विकेट लिया था। बल्लेबाजी की बात की जाए तो ये टीम आपको बैटिंग में जितनी कमजोर नजर आ रही है उतनी है नहीं। काफ़ी बड़े बड़े नाम इस टीम के पास है। मयंक अग्रवाल, हेनरिक क्लासेन, मकरम, त्रिपाठी, हैरी ब्रुक, इनमें से कोई भी अगर एक भी बल्लेबाज टिक गया, अपने आप पे आ गया तो सिंगल हैंडली मैच बदलने की क्षमता रखता है। तो ये टीम आपको जितनी कमज़ोर दिख रही है उतनी है नहीं, अगर अपने आप पे आ गए तो किसी को भी धराशायी करके रख सकते हैं। टॉप फोर की बात की जाए तो इनकी तरफ से पहले टॉप फोर हो सकता है मकरम, आखिरी मुकाबले में जीरो पे आउट हो गए थे, लेकिन उससे पहले की पारियां देखी जाए तो एक सौ पचहत्तर, इक्यावन, पैंतीस बहुत ही कमाल के फॉर्म में है। मकरम बैट और बॉल दोनों से टॉप फोर साबित हो सकते हैं। राहुल त्रिपाठी की लाठी एक बार फिर से चल सकती है। आखिरी मुकाबले में लोन वॉरियर थे, पैंतीस रन बनाया था। नंबर्स पंजाब के खिलाफ बहुत ही अच्छे, तीस चालीस तीस चालीस करके रन बनाते रहते हैं। मयंक अग्रवाल भी बहुत अच्छे फॉर्म में है। पंजाब की टीम, टीम इनकी एक्स टीम है और अपनी एक्स टीम के खिलाफ मयंक अग्रवाल का बल्ला चल सकता है। इसके अलावा फैजल फारूकी भी बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, एक एक विकेट दो दो विकेट ले रहे हैं और आखिरी बार सिर्फ एक ही मैच वैसे तो ये पंजाब के खिलाफ खेले हैं, दो विकेट उसमें लिया था। आदिल रशीद बहुत अच्छे फॉर्म में है, दो गेंदों पे दो लगातार विकेट लिया था लखनऊ के खिलाफ। लखनऊ में काफ़ी कमाल की गेंदबाजी करी थी। सेम फॉर्म यहाँ पे दोहराते हुए नजर आ सकते हैं, टॉप ऑफ मोर साबित हो सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले बात कर लेते हैं आज के हमारे गिव अवे क्वेश्चन की, जिसका जवाब देके आप दो सौ रुपये का कैश इनाम सीधे सीधे जीत सकते हो। आज का हमारा सवाल ये है कि इस मैच में सबसे ज़्यादा विकेट कौन लेगा, most number of wickets in this match. सही स्पेलिंग के साथ प्रॉपर कॉन्टेक्स्ट के साथ इस सवाल का जवाब देना है। आइए अब बात करते हैं पंजाब किंग्स की। प्लस पॉइंट से शुरुआत करते हैं तो दो मैच खेले हैं, दो जीते हैं। पहला मैच के के आर के खिलाफ एक सौ इक्यानवे बनाया, सात रन से डीएलएस मेथड से जीता। दूसरे मुकाबले में आरआर के घर में घुस के एक सौ संतानवे बनाया और पाँच रन से मुकाबला जीता। बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही इस टीम की बहुत ही खतरनाक हो रही है। बैटिंग में शिखर धवन, गब्बर का बल्ला लगातार गरज रहा है। पहले मैच में चालीस बनाया के के आर के खिलाफ, आरआर के खिलाफ छियासी रनों की पारी खेली, शतक से चुक गए। राज पक्षा पहले मैच में ताबड़तोड़ पारी खेलते हुए नजर आए थे के के आर के खिलाफ, दूसरे मैच में चोटिल हो गए थे, तो ऐसे में ये मुकाबला हो सकता है मिस करें। अगर मिस करते हैं तो मैट शॉर्ट ये मुकाबला खेलते हुए नजर आ सकते हैं, जिनका फॉर्म भी बहुत ज़्यादा भयंकर है। मैं चाहता हूं कि मैट शॉर्ट एक बार आ, मुकाबला खेलें और राजपक्षे अब चोटिल हो भी गए हैं, संयोग भी ऐसे बन गए हैं कि मैट शॉर्ट को खिलाया जाए, तो ऐसे में मैट शॉर्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं। प्रभ सिमरन बहुत ही कमाल का खिलाड़ी मिला है, इनको तेज शुरुआत दे रहा है। पहले मैच में ताबड़तोड़ तेईस रन, दूसरे मैच में आरआर के खिलाफ चौंतीस गेंदों पर साठ रन, मतलब कि गब्बर को सेट होने का मौका दे दे रहा है ये खिलाड़ी और मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाजों के लिए काम आसान कर दे रहा है। बहुत ही कमाल का खिलाड़ी है। साथ ही साथ मिडिल ऑर्डर में जितेश शर्मा बीस तीस रनों की पारी जरूर खेले हैं, लेकिन बहुत ही इंपैक्टफुल पारियां खेल रहे हैं, बहुत ही क्वालिटी बैटर है। सिकंदर राजा, सैम करन भी लोअर ऑर्डर में मौजूद है, तो बल्लेबाजी में काफ़ी दमखम नजर आ रहा है। वहीं गेंदबाजी इस टीम की असली ताकत है, कंधे से कंधा मिलाकर चल रही है बल्लेबाजों से। अर्शदीप सिंह केकेआर के खिलाफ इन्होंने तीन विकेट लिया, उसके बाद आरआर के खिलाफ दो विकेट लिया। नाथन एलिस ने आखिरी मुकाबले में चार विकेट आरआर के उखाड़ दिए थे। रबाडा भी ये मुकाबला खेलते हुए नजर आ सकते हैं। सैम करन आखिरी मुकाबले में आरआर के खिलाफ एक ओवर में आखिरी ओवर में सोलह रन डिफेंड किया था और ये भी बहुत ही कमाल के खिलाड़ी हैं, अपने आप पे आ गए। अगर स्विंग मिलने लगी तो ये भी विरोधी बल्लेबाजों को परेशान कर सकते हैं। तो गेंदबाजी बहुत ही अच्छी हो रही है इस टीम की, साथ ही साथ इनके पास क्वालिटी बॉलर्स भी मौजूद है। सिकंदर राजा और राहुल चाहर जैसे क्वालिटी स्पिनर्स भी इस टीम को काफ़ी मजबूत बना देते हैं। निगेटिव पॉइंट्स की बात की जाए तो भैया इस टीम के लिए सिर्फ एक ही निगेटिव पॉइंट मुझे नजर आ रहा है और वो ये है कि इनकी बल्लेबाजी बहुत ही ज़्यादा अनप्रेडिक्टेड है, अनरियल है, शिखर धवन पर डिपेंड है। अगर शिखर धवन जल्दी आउट हो जाते हैं तो फिर इनका बंटाधार हो सकता है। टॉप ऑफ ओवर्स की बात की जाए तो इनकी तरफ से पहले टॉप ऑफ ओवर हो सकते हैं धवन, 86 40 दो मैचों में दो बड़े स्कोर कर चुके हैं और इस वेन्यू पर छियालीस पारियों में तेरह सौ अठहत्तर रन बना चुके हैं। अपनी एक्स टीम के खिलाफ ये मुकाबला खेलेंगे, एक ऐसे वेन्यू पर खेलेंगे जहां पर बहुत इन्होंने प्रैक्टिस किया है, बहुत सारे रन बनाए हैं। शिखर धवन गब्बर का बल्ला एक बार फिर से गरज सकता है। मैट शॉर्ट राजपक्षे की जगह ये मुकाबला खेल सकते हैं, अगर वो खेलते हैं तो वो भी टॉप ऑफ फोर साबित हो सकते हैं। प्रभ सिमरन पहले मैच में बारह गेंदों में तेईस रन, दूसरे मैच में साठ रन, बहुत ही कमाल का खिलाड़ी है, तेज शुरुआत कर रहा है, ताबड़तोड़ बल्लेबाज है, टॉप ऑफ फोर साबित हो सकता है। अर्शदीप सिंह दो विकेट, तीन विकेट, चार विकेट लगातार ले रहे हैं, बहुत ही कमाल के फॉर्म में टॉप ऑफ फोर साबित हो सकते हैं। नेथन एलिस ने आखिरी मुकाबले में चार विकेट लिया था और एसआरएच के खिलाफ आखिरी बार जब मिले थे तो तीन विकेट लिया था। एक बार फिर से नथन एलिस कमाल की गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। बात की जाए अगर हमारी फैंटेसी टीम की तो हमारी फैंटेसी टीम के कैप्टन है शिखर धवन और वाइस कैप्टन है अर्शदीप सिंह। बाकी आप अगर इसकी टीम की बात करते हो तो इसकी टीम में प्रभ सिमरन को कैप्टन बनाया जा सकता है और वाइस कैप्टन नेथन एलिस को बनाया जा सकता है। बाकी फाइनल अपडेटेड टीम तो भैया आपको हमारे Telegram चैनल पर ही देखने को मिलेगी, तो हमारा Telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। कमेंट बॉक्स में डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा। असली प्रेडिक्शन वहीं पर आता है, toss, match, session, final team, final verdict वहीं पर कवर किया जाता है। आइए अब बात करते हैं फाइनल वर्डिक्ट की, final prediction and possible outcome की। लेकिन उससे पहले मैं आप सभी लोगों को एक कमाल के एप्लीकेशन के बारे में बताना चाहूँगा जिसका नाम है Betway स्कोर, जहां पर आप हर एक मैच का live score, schedule, news lightning fast speed से देख सकते हो। तो कमेंट बॉक्स में डिस्क्रिप्शन में बेटवे लाइव स्कोर का, Betway स्कोर का लिंक मिल जाएगा, वहां से इस ऐप को आप एक बार डाउनलोड जरूर करना, आपको बहुत मजा आएगा। तो मेरे एनालिसिस के अनुसार ये जो मुकाबला है पंजाब किंग्स की टीम जीत सकती है। जी हाँ, according to me Punjab Kings में winner of this match. बाकी आपको क्या लगता है, क्या एसआरएच की टीम इस मैच में वापसी करेगी या फिर पंजाब की टीम बैक टू बैक तीसरी जीत दर्ज करेगी? आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और वैसे भी मैं तो हमेशा ही कहता हूँ, सुनो सबकी करो अपनी, सबकी वीडियो देखो, सबका प्रेडिक्शन सुनो, बट सबकी वीडियो देखने के बाद, सबका प्रेडिक्शन सुनने के बाद आपका प्रेडिक्शन क्या कहता है वो ज़्यादा मैटर करता है। Make your own call, make your own decision. धन्यवाद।